हेलो दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Shikhar study point पर। दोस्तों आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं दस वन लाइनर इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों की, तो आप वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजिएगा। ये दोस्तों एक कम्युनिटी टैब में मैंने प्रश्न पूछा था कि आप किस एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, तो लगभग लगभग ज़्यादा लोग जो हैं, क्योंकि अभी उत्तराखंड पुलिस कांस्टेबल SI बंदी रक्षक ये तो आई नहीं है, हालांकि इसके लिए भी सभी लोग लगे हुए हैं और उन्हीं लोगों ने लगभग यहाँ भी फॉर्म भरा हुआ है VDO VPDO और कनिष्ठ सहायक। तो VDO VPDO तो खैर इसके लिए सबसे ज़्यादा दो लाख सोलह हज़ार लोग सबसे ज़्यादा जो इसके लिए आवेदन आए हुए हैं। और एल टी लेक्चर वाले जो हमारे चैनल से बहुत कम लोग जुड़े हुए हैं, बाकी बंदरोगा की भी तैयारी कर रहे हैं। तो बंदरोगा वालों ने खैर बंदरोगा का जो एग्ज़ाम होना है वो 16 जुलाई से लेके आपका 26 जुलाई तक चलने वाला है ऑनलाइन, तो आप लोग उसके लिए भी तैयार रहिए जिन जिन लोगों ने भरा है। और कई लोगों का फॉरेस्ट गार्ड भी निकला हुआ है तो उन्होंने भी हर जगह यहाँ भी भरा हुआ, आगे भी भरेंगे, पटवारी जो SI आएगी और फॉर्म सभी भरेंगे इस साल, कहीं ना कहीं मेरा हो जाएगा चौदह परसेंट। तो लगभग लगभग साढ़े छः हज़ार लोगों ने वोट किया है। तो ये दोस्तों इस तरह से आप ये है कि जो सबसे ज़्यादा आपको जो लोग तैयारी कर रहे हैं, हालांकि आपको फ़ायदा कहाँ मिलेगा अगर आप VDO VPDO, अगर आप ये पटवारी कनिष्ठ सहायक, इन सब का जो है पैटर्न लगभग सेम है। उत्तराखंड पुलिस कांस्टेबल में भी आपका हो ही जाएगा क्योंकि वो भी लगभग लगभग इस तरह का, और बंदी रक्षक में भी आपका निकली जाएगा। बाकी फॉरेस्ट गार्ड का भी जो सिलेबस है वो भी लगभग VDO VPDO वाला लगभग सिलेबस वही है, बाकी यही आपका एक ही जगह सब जगह काम आ जाएगा। तो सेम सिलेबस है लगभग लगभग, तो वहीं से क्वेश्चन कुछ क्वेश्चन अलग आ जाएंगे, तो यही रहेगा इसमें। VDO VPDO जो लेवल है और पटवारी का जो लेवल है वो एक जैसा ही रहेगा क्योंकि दोनों ग्रेजुएशन लेवल के एग्जाम है। और कनिष्ठ सहायक तो इसमें भी ठीक ठाक ही रहेगा, कनिष्ठ सहायक यानी कि इसमें भी ठीक ठाक ही रहेगा, यानी कि जबकि ये ट्वेल्थ लेवल का है तो फिर भी इसमें लेवल इस एग्जाम का भी अच्छा रहेगा। तो आप लोग तैयारी करते रहिए, मत देखिए कि कितने लोगों ने फॉर्म भरा है। तो अब बात करते हैं आज के इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों की। आज का हमारा दोस्तों जो पहला प्रश्न है वो है शक्तिपथ साप्ताहिक का प्रकाशन, शक्तिपथ साप्ताहिक का प्रकाशन किसने किया था? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों, जो शक्तिपथ साप्ताहिक का प्रकाशन किया था वो किया था ललिता प्रसाद नैथानी ने, ललिता प्रसाद नैथानी ने। तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है, शक्तिपथ साप्ताहिक का प्रकाशन ललिता प्रसाद नैथानी ने किया था। और ये कहाँ से निकलता था? तो कोटद्वार से, कोटद्वार से किया था। तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है। और कब? तो उन्नीस सौ छप्पन में। तो ये सब बिल्कुल याद रखिएगा। उम्मीद करता हूँ आपने इसके बारे में जान लिया होगा। अगला क्वेश्चन है टिहरी के जनसंघर्ष की स्वर्णिम गाथा, इंपॉर्टेंट पुस्तक है, तो ये बिल्कुल आपको याद होनी चाहिए, एग्जाम में किसी न किसी एग्जाम में जरूर देखने को मिल सकती है। टिहरी के जनसंघर्ष की स्वर्णिम गाथा जो पुस्तक है तो वह है दोस्तों सत्य प्रसाद अत्रूड़ी की।
सत्य प्रसाद रतूड़ी की। तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है। इसके अलावा जो इनकी अलग पुस्तक है वो है गढ़वाल गौरव, गढ़वाल गौरव गाथा। तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। और सत्य प्रसाद रतूड़ी ने जो हिमाचल पत्रिका हिमाचल, वो 1948 में मसूरी से उसका प्रकाशन भी किया था। अगला क्वेश्चन है, गंगोत्री क्षेत्र में भोज भोज वृक्षों के संरक्षण के लिए प्रभावी पहल करने का श्रेय किस प्रमाणित को जाता है? अब आपके मन में, कई लोगों के मन में सुंदरलाल बहुगुणा, चंडी प्रसाद भट्ट या गौरा देवी या फिर किसी और का नाम आ रहा होगा, पर इसका सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों हर्षवंती बिष्ट। तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है, हर्षवंती बिष्ट गंगोत्री क्षेत्र में भोज वृक्षों के संरक्षण के लिए प्रभावी पहल करने का श्रेय जाता है तो हर्षवंती बिष्ट को जाता है। तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है। और हर्षवंती बिष्ट को जैसे अर्जुन पुरस्कार कब मिला था, तो ये भी एग्जाम में आ सकता है। अर्जुन पुरस्कार मिला था इनको हर्षवंती बिष्ट को उन्नीस सौ इक्यासी में, और सीसीआई ग्रीन अवार्ड मिला था वो मिला था 2010 में। तो वो भी आपको बिल्कुल याद रखना है। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। इसी तरह से जल्दी जल्दी चलेंगे, दस ही क्वेश्चन है, ज़्यादा नहीं है। उत्तराखंड राज्य में फ्री वाईफाई देने वाला, उत्तराखंड राज्य में फ्री वाईफाई सुविधा देने वाला प्रथम जिला कौन सा है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा नैनीताल है, नैनीताल, क्योंकि नैनीताल में बहुत सारे जो टूरिस्ट आते रहते हैं। तो नैनीताल उत्तराखंड राज्य में फ्री वाईफाई देने सुविधा देने वाला प्रथम जिला है नैनीताल। और ये कब शुरू हुआ था? तो 2016 में, 2016 में। तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, मरोज किस जनजाति का नृत्य है? तो ये हो जाएगा इसका सही उत्तर जौनसारी, जौनसारी। अब दोस्तों ये इसलिए ऑनलाइन रूप में है ताकि इनका उत्तर ऑप्शन भी नहीं दिया गया, ताकि आपको खुद देखना है कि आपको सीधे सीधे इस तरह से क्वेश्चन आपको आ रहे हैं नहीं। वैसे भी अगर आपको आता है तो ऑप्शन के हिसाब से भी आप बहुत हद तक सफल रहेंगे आंसर को टिक करने में। बाकी आपसे कोई एग्जाम में कोई मौखिक रूप से आपसे कोई वहाँ पर पूछेगा नहीं, तो आपको सिर्फ वहाँ पर ऑप्शन रहेंगे। बाकी ये इसलिए है कि आपको अभी कितना आ रहा है, क्योंकि और बाकी जो शाम को हर रोज़ आती है वहाँ पर ऑप्शन रहते ही हैं, ऐसा भी नहीं है। तो मरोज हो जाएगा जौनसारी का है, जौनसारी जनजाति में है। और इसके अलावा जो जौनसारी में से जंगबाजी होता है, और जंगबाजी के अलावा जैसे अंडे कांडे ये भी है, अंडे कांडे नृत्य। और हारुल है, हारुल में तो रमतुला वाद्य यंत्र अनिवार्य रूप से होता है, हारुल हो गया और धुमसू हो गया, ये सब इनके प्रमुख नृत्य हैं जौनसारी के। अगला क्वेश्चन है, और ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। क्वेश्चन किस तरह के थे ये भी आप जरूर बताइएगा। अनुसूचित जनजाति का सर्वाधिक साक्षरता वाला जनपद है, तो अनुसूचित जनजाति का यानी एसटी। अब कई लोग एससी और एसटी में कंफ्यूज हो जाते हैं, जो लोग नए होते हैं, बाकी जो अनुभवी है उनके लिए तो कुछ भी नहीं है। तो अनुसूचित जनजाति यानी कि जो एसटी का सर्वाधिक साक्षरता वाला जनपद है, तो दोस्तों वो हो जाएगा कौन सा? रुद्रप्रयाग, रुद्रप्रयाग। और जो सबसे कम है वो है हरिद्वार का, हरिद्वार का। तो ये दोनों आपको याद रखना। हरिद्वार का लगभग बासठ प्रतिशत के आसपास है और जो रुद्रप्रयाग का लगभग छियासी या सतासी, छियासी प्रतिशत के आसपास है। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ।
अगला क्वेश्चन है, प्रतिवर्ष महेशानी महोत्सव किस का आयोजन किस जनपद में होता है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा महेशानी महोत्सव का जो प्रतिवर्ष आयोजन होता है वो होता है पिथौरागढ़ जनपद में, पिथौरागढ़ में होता है। तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है। और पिथौरागढ़ में जहाँ से जो नेपाल भी लगता है तो झूलाघाट साइड होता है और भारत और नेपाल की संस्कृति की झलक इसमें देखने को मिलती है। अगला प्रश्न है, कालिदास की किस रचना में फूलों की घाटी को अलका कहा गया है? कालिदास की किस रचना में फूलों की घाटी को अलका कहा गया है? तो दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा मेघदूत। मेघदूत में या मेघदूतम में कालिदास की जो रचना है मेघदूत में फूलों की घाटी को अलका कहा गया है। और जैसे जो महाभारत का वन पर्व है उसमें कहा गया है स्वर्ग में इंद्र का उपवन, स्वर्ग में इंद्र का उपवन ये भी कहा गया है महाभारत के वन पर्व में। अगला क्वेश्चन है, नाट्य एवं संगीत अकादमी की स्थापना अल्मोड़ा में कब की गई? पहला क्वेश्चन तो यहीं से बन गया कि नाट्य एवं संगीत अकादमी कहाँ स्थित है, तो अल्मोड़ा में। और अल्मोड़ा में इसकी स्थापना कब की गई थी? तो ये की गई थी दोस्तों 19 अक्टूबर 2002 को। तो 19 अक्टूबर 2002 को नाट्य एवं संगीत अकादमी की स्थापना अल्मोड़ा में। और उदय शंकर नृत्य अकादमी, जो उदय शंकर नृत्य अकादमी है, उदय शंकर नृत्य एवं नाट्य अकादमी, वो भी अल्मोड़ा में है। उसकी स्थापना हुई थी कब? 2003 में। तो ये भी आपको बिल्कुल याद रखना है। और इसका सही उत्तर 2002, 19 अक्टूबर 2002। अगला प्रश्न है, पंच केदारों में पितृ तीर्थ के रूप में कौन सा केदार प्रसिद्ध है, ये आपको यहाँ पर बताना है। पंच केदारों में, जैसे पंच केदारों में पितृ तीर्थ के रूप में कौन है, तो वो हो जाएगा रुद्रनाथ। रुद्रनाथ कहाँ? चमोली में। और बाकी पंच केदार कौन कौन से? सबसे पहले तो अपना केदारनाथ, और केदारनाथ, मदमहेश्वरनाथ और तुंगनाथ, ये तीन कहाँ हैं? तो रुद्रप्रयाग में। बाकी रुद्रनाथ और कल्पेश्वरनाथ ये कहाँ हैं? ये हैं चमोली में। और जो कल्पेश्वरनाथ है यहाँ जो कपाट वर्ष भर खुले रहते हैं। तो पंच केदारों में पितृतीर्थ के रूप में तो ये हो जाएगा इसका उत्तर रुद्रनाथ। और रुद्रनाथ में मुख की पूजा होती है। तो दोस्तों ये थे आज के हमारे इंपॉर्टेंट दस वाइनर वन लाइनर। बाकी कल को मिलेंगे, उससे पहले आज शाम को मिलेंगे। तो thank you friend, thank you so much. तैयारी करते रहिए। क्वेश्चन कैसे लगे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएगा और एक लाइक करके जरूर जाइएगा।